हेलो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आपका जो है रिजल्ट का फॉर्मूला आ चुका है। अब दिक्कत यह है कि रिजल्ट कैसे निकालें, क्या पता कैसा रिजल्ट आने वाला है। 45 दिन का टाइम दिया गया है, 45 डेज के बाद में आपका रिजल्ट आएगा, तो उससे पहले आप अपना रिजल्ट कैसे देख पाओगे। कारण यह है कि अगर रिजल्ट आपकी उम्मीद के हिसाब से नहीं रहा तो आप लोग वापस एग्जाम दे पाएंगे, इसलिए रिजल्ट देखना जरूरी है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप 10th क्लास में हैं या 12th क्लास के स्टूडेंट जो हैं इस बार एग्जाम देने वाले थे, जिनका रिजल्ट अभी देखना है। तो उनका जो फॉर्मूला है, मैंने कल वीडियो बना दिया था, उसका फॉर्मूला किस तरह का रहने वाला है। अब आज हम लोग अप्लाई करेंगे अलग-अलग परसेंटेज को लेकर। ओके, तो ध्यान से देखिएगा, आप भी घर पर बैठ के अपने रिजल्ट को तैयार कर सकते हैं। चलिए, सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं 10th के स्टूडेंट्स का, जो इस बार 11th में आ चुके हैं और 10th का रिजल्ट इंतजार कर रहे हैं। तो देखिएगा, वेटेजेस इस तरह से रखा गया है, 45% 8 क्लास के जो आपके परसेंटेज है उसके हिसाब से बनेंगे। दूसरा आता है 25%, ठीक है, जो 9th क्लास के हिसाब से। 10th परसेंट जो है रखा गया है आपके 10th क्लास के लिए, और 20% जो है आपके स्कूल के हिसाब से भेजे जाते हैं। क्लियर हो गया। चलिए, अब इसमें जो है हम लोग एक बात करते हैं कि सबसे पहले इसमें जो है 8th क्लास के 45%, 9th क्लास के जो है 25%, 10th क्लास के ये और ये मार्किंग जो है आपके स्कूल के द्वारा भेजी जाती है। क्लियर हो गया। अब देखिएगा, अब एक स्टूडेंट है जिसका नाम रमेश है और उसके जो है एट क्लास में बहुत अच्छे परसेंटेज आए थे, और एट क्लास में मान लेते हैं उसके जो है नाइन्टी परसेंट आए थे, है ना, नाइन्टी परसेंट आ जाते हैं। अब नाइन्टी परसेंट उसके जो है एट क्लास में आए थे, ओके। उसी के साथ अगर नाइन्थ क्लास में बात करूं, उसने पढ़ाई कम की होगी, है ना, उसके परसेंटेज आ गए होंगे सत्तर परसेंट। क्लियर हो गया। 10th का अभी किसी को कुछ भी नहीं पता कि स्कूल के द्वारा कितने भेजे जाएंगे, लेकिन फिलहाल हम लोग मान रहे हैं कि स्कूल में जो 10% का रेशियो है वो पूरे के पूरे 10 नंबर जा सकते हैं। थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, तो 10 नंबर यहाँ पर भेजे जा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आता है, अब मार्किंग 20% भेजी जाती है, तो करीबन 15 से 20 तो भेजी जाती है ना, तो उसमें भी हम लोग ऐसे ही कर लेते हैं, है ना। अब जो मार्किंग भेजी जाती है जो कितने नंबर की है, 20 की, तो हम लोग 20 ही मान लेते हैं। अब देखिएगा इसका रेशियो कैसे निकालेंगे। अब देखिएगा 90% है आप लोगों के 8 क्लास में, उसका कितना परसेंट निकालना हमको 45% निकालना है। तो चलिए 45% निकाल लेते हैं। क्लियर है। चलिए एक जीरो से एक जीरो चला जाता है, इतना तो मैथ्स आप लोगों को आता है क्योंकि 10th क्लास में हो, है ना। अब देखिएगा 45 अगर मैं इसके मल्टीपल करूं, है ना, तो कितना आता, नौ पंजे पैंतालीस, पांच हसल की चार, नौ चौक छत्तीस और चार चालीस, मतलब अगर यहाँ पे जीरो है तो चालीस पॉइंट पांच यहाँ पर बन जाता है।
क्लियर हो गया? चलिए अब यहां पर 70% का कितना निकालना है हम लोगों को, 25% निकालना है। 25% भी निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत तो है नहीं, है ना। तो यहां पर अगर 25 से मल्टीपल करूं 7 से तो कितना हो जाता है 175, और यहां पर 0 था तो पॉइंट लग गया। 10th का मैं पूरा रेशियो 10th मान रहा हूं क्योंकि इस बार जो है जिस, जिस हिसाब से नंबर भेजे जाएंगे उसका परसेंटेज निकाला जाएगा, तो यहाँ पर 10 मैंने भेज दिया है। दूसरा इसके मल्टीपल में कोई है नहीं, ठीक है, तो भी मैंने इसको 20 माना है। इस तरह से आप लोग भी अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। अब इसके परसेंटेज देखते हैं, 5 5 कितने हो जाते हैं, 10 पॉइंट यहां पर 1 लग जाएगा, 7 और 8, ओके ओके 2 एंड 1 3 4 4 और 4 8, तो 88% उस बंदे के बन जाएंगे। क्लियर हो गया? यहां तक आप लोगों को चीजें समझ में आ गई होगी। इसी तरह से आपको परसेंटेज निकालने होंगे, है ना। एक और एग्जांपल लेता हूं ताकि आप लोगों के समझ में आ जाए, है ना। तो रेशियो किस तरह का था आप लोगों को पता है। जैसे मान लीजिए कोई रवीना नाम की लड़की है, उसके परसेंटेज निकालते हैं। मान लेते हैं कि उसके जो है एट क्लास में, एट्थ क्लास में उसके जो परसेंटेज आए थे वो आए थे आ, कितने आए थे, आ, मान लीजिए 80% आए थे। उसका मल्टीपल कितना होगा, 45% का होगा, ठीक है। चलिए फिर उसके नाइन्थ क्लास में उसका रेशियो गिर जाता है, तो मान लीजिए 60% आए थे, उसका 25% में निकाल लूंगा। ओके, 10th class में जैसे कि आप लोगों को मार्जिन पता है, है ना, 10th number भेजे जाएंगे और जो मार्किंग है स्कूल से भेजी जाने वाली है वो कितनी होने वाली है, 20 होने वाली है। ओके, इसके मल्टीपल में अभी कुछ है नहीं क्योंकि स्कूल के द्वारा भेजा जाएगा, थोड़ा सा ऊपर नीचे परसेंटेज हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं होगा। ओके, अब यहाँ पे निकालते हैं, ठीक है, यहाँ पर आता है 36%। क्लियर हो गया? यहाँ पर आप जब कटिंग करेंगे तो अपने आप ही समझ पाएंगे। यहाँ पर अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा 15%, मतलब 150 होता है, पॉइंट मैंने हटा दिया तो 150 में यहाँ पर 15 हो जाएगा, ठीक है। चलेगा। आ, अब क्या बचा, हाँ 10th का। अब यहाँ पर जो 10th का आपका जो रेशियो है 10th class का, वह 10% रखा गया है, तो यहाँ पर हो गया पूरा का पूरा 10th मैंने यहाँ पर मान लिया। यहाँ पर 20 का है तो पूरा का पूरा 20 यहाँ पे मान लिया, तो कितने हो जाते हैं अब देखिएगा, इजीली थोड़ा सा सोचिएगा। यहाँ पर देखिए ग्यारह एक तीन चार पाँच छः सात आठ, एट्टी वन परसेंट बन जाएंगे उनके। क्लियर हो गया, उनके 81% यहाँ पर मान लिए जाएंगे। क्लियर हो गया होगा अब आपको, है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं 12th class का किस तरह का रेशियो रहने वाला है। ये एट जो है 10th class का हो चुका है। अगर आप इस परसेंटेज से खुश नहीं हैं तो थोड़े दिनों के बाद में आप लोगों के जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद में आप वापस जो है एग्जाम देने की तैयारी कर सकते हैं, है ना, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए अब बात करते हैं कि 12th का किस तरह का जो है रिजल्ट रखा जाएगा या 12th का किस तरह से हम लोग अपना जो है रिजल्ट निकाल पाएंगे, उसके बारे में बात।
अब देखिएगा, अब ट्वेल्थ साइंस वाले स्टूडेंट्स हैं, तो साइंस वाले जिसने जिन्होंने इस बार साइंस ले रखी थी, अब जो है प्रमोट होने वाले हैं, तो उनके लिए क्या होने वाला है, तो ध्यान रखिएगा उनका थोड़ा रेशियो इस तरह से रखा गया है, 28%, 40%, 40%, 40%। ये उसके लिए ताकि आपके प्रैक्टिकल के भी अच्छे से नंबर यहाँ पर जुड़ पाएँ, इसके हिसाब से इन्होंने ये रखा है। ओके, तो अब देखिएगा, अब यहाँ पर मान लीजिए कि कोई भी यहाँ पर देखिए 10th का जो रेशियो है वो है एटी, ट्वेंटी एट परसेंट का वेटेजेस है, इलेवंथ क्लास का कितना है 40% है, ट्वेल्थ क्लास का है भी 40% है, और यहाँ पर जो मार्किंग का रेशियो है वो भी 40% है। इसी तरह का आपका रेशियो रहने वाला है। ओके, जैसे मान लीजिए किसी के स्टूडेंट के जो है 10th class में 80% आए थे, तो 80% का यहाँ पर 28% यहाँ पर निकालना पड़ेगा। ठीक है, फिर यहाँ पर आता है 40%, मान लीजिए इलेवंथ क्लास में उसके कम नंबर आ गए, 60% थे, और यहाँ पर 40% का रेशियो बन रहा है। उसी हिसाब से यहाँ पर 40% का जो है रेशियो ट्वेल्थ क्लास का है, तो बराबर इसी का जो है रेशियो ले लीजिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ पता ही नहीं कितना नंबर आ रहा है। यहाँ पर 40% का ये भी रेशियो तो पता नहीं कितना आ रहा है, तो इनके तो 40% इक्वल टू 40% हो जाते हैं, है ना। चौदह चौके चौरासी होते हैं, 48 होते हैं। यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा इस तरह का रेशियो आपको निकालना पड़ेगा, है ना, मल्टीपल करना पड़ेगा, इतना तो करना ही है आपको। ठीक है, अब यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा, क्लियर है। चलिएगा नेक्स्ट ऊपर चलते हैं। आ, हाँ ये रहा, ठीक है। अब इसमें देखिएगा, ठीक है, ये इस तरह का इसका रेशियो बनेगा, क्लियर हो गया। अब इनको जो है ऐड कर लीजिए, ऐड कितना होगा, पॉइंट एट, यहाँ पर होता है टेन एंड एटीन, यहाँ पर आ जाता है two three and four five, fifty eight point eight percent बनेंगे, फिफ्टी एट पॉइंट एट परसेंट इनके बनने के चांसेस होते हैं। ठीक है, जो इस तरह का रेशियो कवर कर रहे हैं वो उनका परसेंटेज इस तरह से बनेगा, ये ध्यान रखिएगा। ओके, तो इस तरह का जो है अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं आप अपना इस तरह का रेशियो आप निकाल सकते हैं इजी। तो अब बात करते हैं कि आर्ट्स वाले स्टूडेंट किस तरह से अपना रिजल्ट देख। तो अब बात करते हैं आर्ट्स वाले के स्टूडेंट्स का किस तरह का रेशियो बनने वाला है। तो ध्यान से देखिएगा कि आ, सबसे पहले यहाँ पे जैसे 40% है तो 40% ये किसका है, ध्यान रखिएगा, ये 10th class के लिए है, ये 11th class के लिए है, ये 12th class के इस बार भेजे जाएंगे, और ये मार्किंग है जैसे आप लोगों को पता है कि हर बार भेजी जाती है, है ना। अब इसके रेशियो निकालते हैं। अब मान लीजिए कोई भी स्टूडेंट है जिसका 10th में अच्छे परसेंटेज बने, मान लीजिए कितने बने, 90% बने होंगे, है ना, उसका कितना निकालेंगे, 40% निकालेंगे। फिर बात करते हैं इलेवंथ क्लास के, इलेवंथ में कम पढ़ाई करते हैं वो सबको पता है, ठीक है, मान लेते हैं कितने हो जाते हैं, 70% मान लेते हैं, ठीक है, उसका 20% निकालना है।
और 20 परसेंट का रेशियो तो आप लोगों को पता है कि कोई भी रेशियो नहीं बन रहा अभी, 20 परसेंट का इसका भी रेशियो कुछ ज़्यादा नहीं बन रहा, ठीक है। तो इसके क्या बन जाएंगे, 20 इनके, 20 इनके, एंड यहाँ पर अगर बात करते हैं तो कितना हो जाता है, 40 इसमें हो जाएगा एंड यहाँ पर हो जाएगा 36, है ना, क्लियर है। तो इसमें इसमें कितना बन जाता है, zero four five six seven eight nine, ninety percent इस बंदे के बन जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस तरह से आप लोगों को अपने हर एक मार्किंग इसी तरह से आपको ऐड करनी है और इस तरह से आपको निकालनी है। ओके, ये सारे परसेंटेज के हिसाब से है, ना कि एक सब्जेक्ट के हिसाब से, ध्यान रखिएगा। पूरा का पूरा जो टोटल आपके परसेंटेज है उसी के हिसाब से आपको निकालना पड़ेगा। ओके, अब काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जो सोच रहे थे कि सर हमारा रिजल्ट किस तरह से आएगा, तो आपको अब पता चल ही गया होगा। तो आप अब आराम से अपनी जो है या तो 10th की तैयारी कीजिए, अगर आपका जो ये परसेंटेज है आपके हिसाब से नहीं आए तो आप 10th की वापस तैयारी कीजिए ताकि आप लोगों की जो है इस बार एग्जाम दे पाएँ। दूसरी बात, अगर आपके परसेंटेज अच्छे हैं, अच्छे खासे आपको लग रहा है बन रहे हैं, तो आप जो है इलेवंथ की क्लास की तैयारी करें और वो जो है ऑनलाइन स्कूल इंडिया आप लोगों तक जो है वीडियोस पहुंचा रहा है और आप लोगों की रेगुलर क्लासें पहुंचा रहा है। ओके, तो अब उम्मीद यही करता हूं कि आप लोग अपने जो है परसेंटेज निकाल पाएंगे एंड साथ में अपने जो है सारे परसेंटेज देख पाएंगे। ओके, तो फटाफट अगर आपको पसंद आया वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हम आपके साथ हमेशा बने रहेंगे। Thank you very much.